करोगे दोस्तो भारत के लिए एक और शिंता है अमरीका की धार्मिक आजादी पर एक एहम संस्था है जिसका नाम है USCIRF इन्होंने भारत के ग्रह मंत्री और भारत के प्रधान मंत्री के खिलाफ प्रतिबंद लगानी की बात कही है क्या कहा है मैं आपको पढ़के सुनाना चाहूंगा अंग्रेजी में और मैं यह जानना चाहता हूं कि अगर अमरीका हम पर प्रतिबंद लगाएगा तो यह प्रतिबंद किस तरह के होंगे क्योंकि अगर आर्थिक प्रतिबंद होते हैं दोस्तों तो आप जानते हैं कि देश की अर्थिवस्टा किस नाजुक दोर से गुजर रही है क्या भारत ये अफॉड कर सकता है एक तो मुझे ये बात समझनी आती कि सरकार को मश्वरा दे कौन रहा है कौन दे रहा है मश्वरा कि आप एक के बाद एक ऐसे कदम उठा रहे हैं जिससे भारत की इज़त, भारत की साख पर वट्टा लग रहा है जाते जाते मैं आपसे सिर्फ दो चीज़ें कहना चाहूंगा दोस्तों क्या आप जानते कि जर्मनी में यहूदियों और रवांडा में तूदसियों के खिलाफ जो नरसंगार हुआ था वो अचानक नहीं हुआ था यहूदियों की नागरिक्ता पर इसी तरह के अंकुष जर्मनी में लगाये गए थे और उसके बाद उनके खिलाफ नफरत भड़ा प्रोपेगांड़ा चलाये गया था बिलकुल उसी तरह से जिस तरह से गोदी मिडिया इस वक्त चला रहा है हिंदू मुस्लिम के नाप पर उसी तरह से रवांडा में तूदसियों के खिलाफ रेडियो रवांडा नफरत उगलता था और फिर आप जानते हैं क्या हुआ था यहूदियों के साथ भी और तूदसियों के साथ भी मेरे एक मुस्लिम दोस्त हैं उनके पिता अब जिन्दा नहीं है तो वो कह रही थी कि कल अम्मी का कॉल आया था और अम्मी मुझसे कह रही थी कि मैं तो तुम्हारे अबू का पासपोर्ट फेग देने वाली थी मगर अब मैं उसे जान भूच कर बचा कर रख रही हूँ पतानी कब जरूत पढ़ जाए हमें जी हकीकत ये है कि सिटिजन्शिप अमेंड्मेंट बिल से देश में एक असुरक्षा बढ़ रही है और आप जो इस देश के हिंदू है इस बात को याद रखिएगा कि आपके देश के अंदर जो 14 फीस भी की आबादी है उसमें अगर आप असुरक्षा बढ़ाएंगे तो ये मत सोचिए कि हम सब खुशी से रह पाएंगे ये मत सोचिए कि इस बिल के जरीया आप मुसलमानों को ठिकाने लगा देंगे ऐसा कुछ नहीं होने वाला है आप पूरी दुनिया में लगातार बदनाम हो रहे हैं और हो जाएंगे और इसका सीधा असर आपकी रोजी रोटी पर पड़ेगा और जब आपकी रोजी रोटी पर असर पड़ेगा ना तब शायद अकल ठिकाने आए सुनिये सरकार में बस इतना ही मेरी आप सबसे अपील कि इस कारकरम को साथ साथ लोगों तक पहुंचा है इसे लाइक करें, शेर करें और HW News को सबस्क्राइब करें नमस्कार झाल